नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Vodafone Idea लिमिटेड के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने देख रहे होंगे कि पिछले पाँच दिनों से Vodafone Idea में लगातार गिरावट का सिलसिला जारी है और आज भी Vodafone Idea लिमिटेड में तकरीबन तीन परसेंट की गिरावट आपको देखने को मिल रही है। तो इस भारी भरकम गिरावट के पीछे क्या कारण है और Jio ने किस प्रकार से जो है टेलीकम्युनिकेशन कंपनियों का जो मार्केट होता है और इसके ऑफर्स ने जो है किस प्रकार से हड़कंप मचाया हुआ है, ये भी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि Jio के इस प्लान से जो है टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर में किस प्रकार का हड़कंप मचा हुआ है और भारती एयरटेल और Vodafone Idea लिमिटेड पर इस पर इसका जो है किस प्रकार से प्रभाव होने वाला है। क्या हमें Vodafone Idea लिमिटेड से एग्जिट होना चाहिए या हमें होल्ड करना चाहिए, ये गिरावट कब तक रुकेगी, ये चीज़ भी जानने की कोशिश करेंगे। तो बने रहिए Jk EduTech के साथ और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। देखिए दोस्तों, मार्केट में गिरावट का सिलसिला जारी है। हालांकि आज मार्केट में आपको तेज़ी देखने को मिल रही है, लेकिन आपने फ्राइडे के दिन देखा कि मार्केट में तकरीबन बिकवा, बिकवाली का दबाव रहा और आज मार्केट ने रिकवरी करनी स्टार्ट कर दी है। मार्केट में रिकवरी अच्छा खासा रिकवरी हुआ है यहाँ पर। लेकिन इस बीच दो ऐसे स्टॉक्स हैं, Vodafone Idea लिमिटेड और भारती एयरटेल, इन दोनों में जो है प्रेशर बना हुआ है और इन दोनों में जो है काफ़ी ज़्यादा दबाव देखने को मिला। बात करें Vodafone Idea लिमिटेड की, तो Vodafone Idea लिमिटेड की दोपहर तक जो है, दोपहर के दो बजे तक इसमें जो है 2.65% की जो है गिरावट आपको देखने को मिली है। तो इस गिरावट के पीछे असली वजह क्या है दोस्तों, ये जानना सबसे ज़रूरी है। और इस गिरावट के पीछे जो वजह है उसकी सच्चाई कितनी है, ये भी जानना उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो चलो शुरू करते हैं। देखिए, Jio ने जो ऑफ़र दिए हैं, Jio ने जो डेटा प्लान और फ्री फ्री कॉलिंग का जो ऑफ़र दिया है अपने यूजर्स को, टू जी यूजर्स को, तो इसका प्रभाव Vodafone Idea लिमिटेड और भारती एयरटेल के शेयर पर पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये तीनों चीज़ें जो हैं ये इम्पैक्ट करेंगी और डायरेक्ट नहीं तो इनडायरेक्ट तरीके से प्रभाव तो पड़ना ही है। Vodafone Idea लिमिटेड का शेयर आज आपको गिरते हुए दिख रहा है, भारती एयरटेल से एयरटेल का शेयर गिरता हुआ दिख रहा है। इसके पीछे का असली वजह है दोस्तों, रिलायंस Jio के जो मालिक हैं मिस्टर मुकेश अंबानी, उन्होंने फ्राइडे के दिन अनाउंसमेंट किया था कि जो तीन सौ मिलियन यूजर जो उनके टू जी सब्सक्राइबर हैं उनको जो है अनलिमिटेड डेटा और कॉलिंग की सुविधा जो है वो फ्री में देंगे। तो आप सोच सकते हैं कि जब फ्री की बात आती है तब Jio का नाम पहले पहले ही आता है, क्योंकि Jio फ्री से ही स्टार्ट हुआ है और फ्री के दम पे ही टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर में अपनी अकड़ बनाया हुआ है, अपनी धाक बनाया हुआ है। जो उन्नीस सौ निन्यानवे का जो प्लान है इसका, इस प्लान के अंतर्गत दो सालों के लिए टू जी बी पर मंथ और अनलिमिटेड कॉलिंग का डेटा फैसिलिटीज़ यहाँ पर दिया जाएगा रिलायंस Jio के द्वारा। और वहीं आप देखें तो इसमें अन्य भी प्लान है, लेकिन सबसे इसका फेमस प्लान दोस्तों Jio फ़ोन का वन नाइन नाइन्टी नाइन यानी one hundred nine, one thousand ninety nine hundred का है। तो इसके साथ जो है two G B data per month और अनलिमिटेड कॉलिंग की सुविधा यहाँ पर देने की बात कही जा रही है रिलायंस Jio के द्वारा। आपको बता दें कि रिलायंस Jio जब से इस टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर में आया हुआ है, वो आते ही फोर जी टेक्नोलॉजी पे काम किया और आते ही उसने क्या किया, फ्री लोगों के दिमाग में एक इकोसिस्टम डेवलप कर दिया, फ्री फ्री फ्री। जब भी फ्री का नाम आता है तो Jio का नाम पहले आएगा। तो मार्केट अगर देखा जाए, मार्केट शेयर की बात कही जाए तो सबसे ज़्यादा भारती एयरटेल का है, उसके बाद रिलायंस Jio का और तीसरे पे Vodafone Idea लिमिटेड का। तो इस गिरावट में जो ब्रोकरेज एजेंसियां हैं वो कहाँ पीछे हटने वाली हैं, वो तो कमेंट करेंगे ही करेंगी करेंगी, क्योंकि उनको तो एक वजह चाहिए ना। मार्केट जैसे ही गिरता है तो जो ब्रोकर एजेंसियां होती हैं वो उभर के जो है आती हैं और अपना अपना रेटिंग देना चालू करती हैं कि यार Vodafone Idea लिमिटेड में ये हो सकता है, पाँच रुपये पर चला सकता है, छः रुपये पर चला सकता है, और आपको डराते हैं। आपको इसलिए डराते हैं क्योंकि डराने का उनको पैसा मिलता है। जो मैं कड़वी सच्चाई यहाँ पर बताने की कोशिश कर रहा हूँ इस वीडियो में, आप ये लाइन देखिएगा ध्यान से, कंपटीशन प्लस स्पेक्ट्रम ऑक्शन और फंड रेज, ये जो तीन चीज़ें जो हैं, क्योंकि डेडलाइन है 31 मार्च 2021, उससे पहले Vodafone Idea लिमिटेड और भारती एयरटेल को एजीआर की जो राशि है उसे पे करना है। तो कंपटीशन तो तगड़ा मिल रहा है रिलायंस Jio के रिलायंस Jio के साथ, ये तो आ, कोई बात नहीं है, किसी से भी छुपी नहीं है। दूसरी स्पेक्ट्रम की बात, स्पेक्ट्रम ऑक्शन ऑक्शन की का भी आज सीमा चल रहा है और 31 मार्च लास्ट डेट है। और तीसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम Vodafone Idea लिमिटेड के लिए फंड रेट। तो तीनों चीज़ों का जवाब दबाव जब एक स्टॉक पे पड़ेगा तो उसमें गिरावट नहीं तो क्या देखना पड़ेगा आपको। और गिरावट में ऐसा नहीं कि इसमें ताला लग जाएगा। तो जो ब्रोकरेज एजेंसियां हैं वो चाहती हैं कि आप अपना माल यहाँ से सस्ते दामों में बेच के जाएं, घाटे में जाएं, और फिर इस स्टॉक को वो ऊपर ले जाएंगे और आपको महंगे दामों पर खरीदवाएंगे। और आम रिटेलर के साथ ऐसा ही होता है, जैसे ही वो कोई निगेटिव न्यूज़ सुनता है, कहीं से यूट्यूब पे देखता है, कहीं मार्केट में देखता है, कहीं गूगल करता है, उसके मन में एक सिस्टम हो जाता है कि यार अब तो इस शेयर की बिकवाली है तो धड़ाम से गिरने वाला है, इसका कुछ नहीं हो सकता। देखिए रिलायंस Jio को देखो ना, वो ऑफर ला रहा है, Vodafone Idea लिमिटेड तो खत्म हो जाएगा। उनका ऐसा सेंटिमेंट बन जाता है कि मानो कि Vodafone Idea लिमिटेड में कल से ताला लग जाएगा। जैसा कि आपने एशियन पेंट्स में देखा कि एशियन पेंट में किस प्रकार से धड़ल्ले से बिकवाली चालू हो रही थी, क्योंकि एशियन पेंट ने अपना एक टॉप बनाया था, उसके बाद उसमें बिकवाली आई और ये प्रेशर डाला गया कि ग्रेसिम जो है आइडिया का, ग्रेसिम जो है आदित्य बिरला का, वो जो है अब पेंट की इंडस्ट्रीज में घुसने वाला है। लेकिन आज देखिए एशियन पेंट ने आज बाउंस बैक किया कि नहीं, और ये चीज़ें सिर्फ Vodafone Idea लिमिटेड में नहीं हो रही है, ये चीज़ें भारती एयरटेल में भी आपको देखिए, भारती एयरटेल में भी आज तकरीबन पाँच परसेंट की भयंकर गिरावट आपको देखने को मिल रही है। और इसका मेन कारण है दोस्तों इंटीग्रेटेड कोर स्ट्रेटजी ने जो है अपना तीन दशमलव सात करोड़ का स्टेक यहाँ पर सेल किया है, यानी शेयर जो है तीन करोड़ सत्तर लाख के करीब में यहाँ पर इंटीग्रेटेड कोर स्ट्रेटजी ने जो है अपना शेयर्स भारती एयरटेल से यहाँ पर सेल किया है। इसी के कारण जो है आज इसमें पाँच परसेंट का जो है बिकवाली का दबाव पड़ता हुआ नजर आ रहा है। और बात करें कि कोर स्ट्रेटेजिक एशिया की ये कंपनी है, इसने जो है वोडा भारती एयरटेल से तीन करोड़ सत्तर लाख उनसठ हज़ार आठ सौ तिरानवे इक्विटी शेयर जो है सेल्स किए हैं। कितने प्राइस पे? पाँच सौ छप्पन रुपये छियालीस पैसे के भाव पे भारती एयरटेल से इन्होंने अपना शेयर बेचा है। तो इसके कारण जो है ये गिरावट आ रही है मार्केट में, ऐसा एनालिटिक का मानना है। लेकिन मेरा मानना यही है कि दोस्तों कि Jio के प्लान से जो है ये प्रभावित हुआ है। और बात करें आज की, तो आज अभी ग्यारह रुपये चालीस पैसे से ओपन हुआ, ग्यारह रुपये पैंतालीस पैसे का इसने आज डे का हाई बनाया है और दस रुपये नब्बे पैसे Vodafone Idea लिमिटेड का आज का लो रहा है और दस रुपये पंचानवे पैसे पर अभी ये ट्रेड कर रहा है। चूँकि मार्केट दोस्तों तीन तीस पर क्लोज होता है और मैं वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों दो बजकर तीस मिनट पर, तो एक घंटे में डेटा का फिगर थोड़ा इधर उधर हो सकता है, लेकिन जो मेन तथ्य है, जो मेन पॉइंट्स है, वो मैंने आपको बता दिया। और अभी दोपहर के एक बजे तक दोस्तों Vodafone Idea लिमिटेड में बारह करोड़ छियानवे लाख तिरानवे हज़ार नौ सौ साठ की क्वांटिटी में Vodafone Idea लिमिटेड में शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिनमें से चार करोड़ चौरानवे लाख इक्यानवे हज़ार तीन सौ पचास की क्वांटिटी में शेयर ट्रेड किए गए हैं। शेयरों की डिलीवरी उठाई गई है और तकरीबन अड़तीस दशमलव सोलह परसेंट की डिलीवरी यहाँ पर Vodafone Idea लिमिटेड में उठती हुई दिख रही है। मार्केट जैसे जैसे दोस्तों नीचे जाएगा, Vodafone Idea लिमिटेड का शेयर जैसे जैसे नीचे जाएगा, लोग यहाँ पर दबाकर बाइंग करेंगे, क्योंकि लोगों को पता है कि यही तो टाइम है बाइंग करने का। आप क्या करते हैं, आप मार्केट जब भागता है तब बाइंग करते हैं, जब मार्केट ऊपर चला जाता है, एक पीक बनाता है, हाई बनाता है, तब आप भेड़ की चाल चलते हैं और वहाँ पर जाकर खरीदारी के लिए लाइन में लग जाते हैं। लेकिन जब माल सस्ते दामों में मिलता है तब आपका दिमाग वहाँ पर काम नहीं करता है। आपके मन में इसलिए नहीं काम करता है क्योंकि आपकी गलती नहीं है। जो आप तरह तरह की न्यूज़ पढ़ते हैं ना, उस न्यूज़ में ऐसा मोटिवेट कर दिया जाता है, ऐसा आपका साइको जो है इकोसिस्टम आपके अंदर डाल जाता है, ताकि आपको ये चीज़ें हकीकत लगने लगे कि अरे यार अब तो इस कंपनी में ताला लग जाएगा। मुझे कई लोग पर्सनली व्हाट्सअप करके बोलते हैं कि सर क्या Vodafone Idea लिमिटेड बंद हो जाएगा? अरे यार इतनी बड़ी कंपनी है Vodafone Idea लिमिटेड, तीस हज़ार करोड़ से ऊपर की कंपनी बंद हो जाएगी?
ऐसा बिल्कुल नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि स्ट्रगल फेस में है। प्रॉब्लम सबके साथ होता है, प्रॉब्लम सबके साथ होता है। तो प्रॉब्लम Vodafone Idea लिमिटेड के भी साथ हो रहा है और आप इन्वेस्टर हैं ना कि ट्रेडर। आप ट्रेडिंग के पर्पज से Vodafone Idea लिमिटेड को नहीं लिया है, आपने तो इन्वेस्टिंग के पर्पज से लिया है ना। तो आपको घबराने की क्या बात है, आपको तो अपना सीट बैठकर, सीट पर जो है बैठकर आराम से इंजॉय करना चाहिए। और जब जब ये स्टॉक गिरे तब तक आपको इसमें अपना शेयर जो है एवरेज करना चाहिए, क्योंकि ये जो है भागेगा और भागेगा तो पकड़ना मुश्किल होगा। तो इसीलिए मैं बोलता हूं दोस्तों कि आप इधर उधर की न्यूज मत देखें, देखें लेकिन अपना दिमाग लगाएं कि एक्चुअल में हो क्या रहा है। इस समय जो स्पेक्ट्रम ऑक्शन का दबाव बना हुआ है, कोर्ट में मामला चल रहा है, लेकिन जैसे ही कोर्ट से कोई गुड न्यूज आएगी फिर आप पछताएंगे कि यार मैंने कहाँ इसको बेच दिया। क्योंकि मैं भी एक रिटेल इन्वेस्टर हूँ, मेरे पास भी उतना बड़ा फंड नहीं है और आपको, आप भी जो है अगर 2 लाख 4 लाख का फंड यूज करते हैं तो मैं आपको यही एडवाइस दूंगा कि आप जो है धैर्य बना कर रखें, क्योंकि स्टॉक मार्केट से आप पैसा कमाने आए हैं न कि पैसा गंवाने। यदि आप धैर्य बना कर रखेंगे तो मुझे पूरा विश्वास है कि आप बहुत सारा पैसा यहाँ से कमाकर घर ले जा पर ले जाने में समर्थ होंगे। तो I hope दोस्तों वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि हमारा उत्साह बढ़ता रहे।